Welcome friends, you are watching Saral English Guru, a step towards English world. और हमारे साथ सीखिए बहुत ही आसान तरीके से इंग्लिश। This is Suresh Mor. और फ्रेंड्स, आज के इस लेसन की शुरुआत करते हैं। जिस तरह से हमने पहले भी पढ़े, तो आप नोटबुक पेन कॉपी निकाल करके फिर से तैयार हो जाइए और हम अपने नए चैप्टर में आगे बढ़ते हैं। और हम जो मॉडल के सेंटेंसेस पहले भी पढ़ रहे हैं उसी सीरीज में, उसी सेगमेंट में हम आगे बढ़ते हैं। और आज हम देखते हैं कि हम किस तरह के मॉडल पढ़ेंगे। तो फ्रेंड्स, आज जो हमारे मॉडल के सीरीज में हम आगे बढ़ेंगे, जिस तरह से हमने मॉडल के सीरीज देखी है, मॉडल के सेंटेंसेस देखे हैं, मॉडल के लिस्ट देखी है, तो आज हम पढ़ेंगे हमारे जो मॉडल की सीरीज होगी उस मॉडल में हम पास्ट इंडिफिनिट के साथ में हमारे मॉडल could को, जो could के सेंटेंसेस किस प्रकार से हम यूज करते हैं, देखते हैं कि हम मॉडल could का प्रयोग किस तरह से करेंगे। हमने जिस तरह से can, may, should, must modal के सेंटेंसेस बनाए, बेसिक में बनाए, उसी तरह से आज हम पढ़ते हैं हमारे लेसन्स के इस शुरुआत के साथ में देखते हैं कि हमारे जो could के सेंटेंसेस होंगे। फ्रेंड्स, आप नोट करते चलिए, आप अपनी पेन, नोटबुक, कॉपी निकाल करके तैयार हो जाइए। और आज हम हमारे इस नए मॉडल में शुरुआत करते हैं हमारे could से सेंटेंसेस। उसी तरह से हमारे डेली लाइफ में होने वाले could के सेंटेंसेस जो हमें देखने को होंगे पास्ट टेंस के साथ, हमें could modal past indefinite past tense में use करना होता है। हम इस मॉडल के साथ में could के साथ में कैपेसिटी, एबिलिटी, पावर, ऑफर और कभी कभी विनम्र निवेदन, पोलाइट रिक्वेस्ट के सेंटेंसेस बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, जिस तरह से हमने can के sentences capacity, ability, power, offer present में बनाए थे, उसी तरह से आज हम बनाएंगे हमारे जो सेंटेंसेस होंगे could के साथ में, लेकिन ये सारे के सारे सेंटेंसेस पास्ट में हो सकते हैं। लेकिन कभी कभी हमारा रिक्वेस्ट होगा प्रेजेंट के समय हो सकता है, जब हम किसी से बहुत विनम्र निवेदन करें कि हमें वो चीज़ चाहिए, हम वो काम करना चाहते हैं, करवाना चाहते हैं, तो उस समय हम could say request कर सकते हैं, जिसे मना करना अंग्रेजी में मुश्किल होता है। तो फ्रेंड्स, आप ये नोट कर लीजिए कि हमें could model का use capacity, ability, power, offer या कभी कभी पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए पास्ट टेंस में करना है, पास्ट इंडिफिनिट में करना है। तो इस तरह के एग्जाम्पल अभी हम आगे देखते हैं। जिस तरह से हमने पिछले मॉडल में can, should के यूज़ किए हैं, मस्ट के यूज़ किए हैं, उसी तरह से आज हमारा जो मॉडल है could है। तो फ्रेंड्स, हमारा could modal past tense में यूज़ होगा, पास्ट इंडिफिनिट में यूज़ होगा। और हम देखते हैं कि हम इसे पास्ट में किस प्रकार से हमारे जीवन में यूज़ करते हैं, किस प्रकार से हम अपने लाइफ में बोलते समय, लिखते समय यूज़ करते हैं, कैसे हम समझ पाएंगे कि हमारा जो मॉडल है वो किस प्रकार से अलग होगा। तो हम देखते हैं कि हमारा जो मॉडल है can, could, उनमें किस प्रकार के अंतर होते हैं। तो फ्रेंड, जैसे कि आपने हमारे पिछले वीडियो में देखा, अगर आपने नहीं देखा है तो हमने जो वीडियो हमारे प्लेलिस्ट में सेव करके रखा है, आप उसे देख सकते हैं कि can के यूज़ किस प्रकार से यूज़ होते हैं। तो चलिए हम देखते हैं कि can का यूज़ हमने जैसे बताया प्रेजेंट टेंस के साथ यूज़ होता है, और प्रेजेंट टेंस में हमने देखा था कि उनके सेंटेंसेस हमने किस प्रकार से बनाए थे। और could का यूज़ पास्ट टेंस में, पास्ट इंडिफिनिट में यूज़ होता है। तो हम देखते हैं कि किस प्रकार में इन दोनों में अंतर होता है, किस प्रकार से प्रेजेंट और पास्ट में can के यूज़ होते हैं। तो आप can को समझने के लिए हमारे मॉडल के सेंटेंसेस can के वीडियोज़ में जा करके देख सकते हैं, हम इसके लिंक शेयर कर देंगे। अगर आपको प्रॉब्लम होती है तो आप हमसे अपने प्रॉब्लम को शेयर कर सकते हैं ताकि हम कैन और could में आपको उस प्रकार के और कोई प्रॉब्लम जो होगी हम उसे शेयर कर पाएँ, आपके आंसर की सॉल्यूशन दे पाएँ। तो चलिए हम देखते हैं कि हमारा जो कैन का मॉडल था और जो could का मॉडल है वो किस प्रकार के सेंटेंसेस हमें देता है, किस प्रकार के सेंटेंसेस हमारे लाइफ में, किस प्रकार के सेंटेंसेस हम अपने जीवन में could के साथ बोलते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारे कैन और could के एक ही यूज होते हैं, कैपेसिटी, एबिलिटी, पावर, ऑफर। और could को हम कभी कभी विनम्र निवेदन के साथ यूज़ करते हैं, लेकिन इनमें एक ही अंतर होता है, can present के लिए यूज़ होता है और could past tense में यूज़ होता है। तो फ्रेंड्स, आज इसी प्रकार के सेंटेंसेस हम अपने could के मॉडल के साथ में इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो चलिए आप तैयार हो जाइए, अपने नोटबुक पेन कॉपी के साथ में तैयार रहिए। इस वीडियो को और हमारे चैनल को अपने उन लोगों के साथ में ज़रूर शेयर करें जिनकी इंग्लिश वीक होती है, जिनको अंग्रेजी के इस तरह के सेंटेंसेस पर पहचान करने में दिक्कतें होती है, वो नहीं बना पाते हैं, बेसिक के सेंटेंसेस नहीं पहचान पाते हैं। तो वो इस तरह से वीडियो के अलग अलग फॉर्मेट, अलग अलग क्वालिटीज़ के साथ में देख करके, विजुअल इफेक्ट को देख करके वो पहचान पाएंगे कि किस तरह से अंग्रेजी को याद रखा जा सकता है, सीखा जा सकता है, आसानी से सेंटेंसेस बनाए जा सकते हैं। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और हम आपको दिखाते हैं कि किस तरह से हमने आपके लिए 10 सेंटेंसेस जो आप देख रहे हैं स्क्रीन पर वो किस प्रकार से could say convert होंगे, किस प्रकार से हमारे सेंटेंसेस हमें पहचान आ जाते हैं कि वो could के सेंटेंसेस होना चाहिए। तो आप अपनी स्क्रीन पर जो सेंटेंसेस देख रहे हैं उनके सेंटेंसेस हिंदी के सेंटेंसेस के एंड में देखेंगे, ध्यान देंगे कि किस प्रकार से हमें जो could के साथ हमें मॉडल फर्स्ट फॉर्म use करना है। हमारा फॉर्मूला होगा सब्जेक्ट के साथ में हमें could और वर्ब जो होगा हमें फर्स्ट फॉर्म ही हमेशा यूज़ करना है। तो फ्रेंड्स, आपको सिंपल सा नियम याद रखना है, किसी भी मॉडल के साथ में हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज़ होता है। तो आप जैसे देख रहे हैं कैन हमें प्रेजेंट में और could हमें पास्ट में कैपेबिलिटी, एबिलिटी, पावर दिखाने के लिए यूज होता है। तो चलिए आप हिंदी के सारे सेंटेंसेस देखिए, अंत में सभी देखते जाइए। जैसे हम पापा के साथ भोपाल नहीं जा सके, मतलब हमें ये एबिलिटी या कैपेबिलिटी नहीं हो पाई कि हम भोपाल उनके साथ जा पाए, भैया हमारे साथ नहीं आ सके। तो हिंदी के सेंटेंसेस आप हमेशा एक बात का ध्यान रखें कि ज़रूरी नहीं है कि हिंदी के सेंटेंस में सका, सकी, सके, सकता था, सकते थे, सकते थे इस प्रकार के कोई सेंटेंसेस हो। हमें हिंदी के सेंटेंसेस में जैसे हम पापा के साथ भोपाल नहीं आ पाए, आप इस तरह का भी वाक्य हिंदी में बोल सकते हैं कि हम पापा के साथ भोपाल नहीं आ पाए। इसका मतलब है कि हमें वो क्षमता, हमें वो एबिलिटी नहीं हो पाई कि हम भोपाल आ सकते थे। भैया हमारे साथ नहीं आ सके की जगह हम ऐसा भी बोल सकते हैं, भैया हमारे साथ नहीं आ पाए। तो यहाँ पर पाए का मतलब हमने कोई चीज़ ढूंढा नहीं है, यहाँ पर पाए से जो अर्थ निकलता है हम हमारे अंदर वो भूतकाल में उस समय वो एबिलिटी नहीं हो पाई, हम नहीं कर पाए, हम क्षमता नहीं थी। तो इस तरह के सेंटेंस आप पूरे 10 देखिए कि इस तरह से आप देख पाएंगे कि हर सेंटेंसेस में हमने सकता था, सकी, पाया और इस तरह के सेंटेंसेस हमने आपके लिए अलग अलग दिखाया है ताकि आप could को पहचान पाए। फ्रेंड्स, आप हिंदी के सेंटेंसेस खुद पढ़ें ताकि आप फोकस कर पाए हिंदी के जो सेंटेंसेस एंड हो रहे हैं, हिंदी में जो वाक्य के अंत हो रहे हैं, वो किस तरह से जा सके, आ सके, बैठ सका, बैठ पाया, पहुंच सकते थे, अकेले कर सकता था, सामान ला सकता था या सामान ला पाया, अकेले नहीं आ पाया, जीत सकते थे, इंदौर नहीं पहुंच सके। तो इस तरह के सेंटेंसेस आप देख रहे हैं, हम इनके अनुवाद करते हैं। आप इन सेंटेंसेस को नोट कर लीजिए। हम इनके अंग्रेजी में आपको अनुवाद ट्रांसलेशन दिखाते हैं कि कैसे हमने इन्हें could के साथ में यूज़ किया है, कैसे हमने इंटरोगेटिव नेगेटिव आपके साथ use किया है, कैसे हमने प्रश्न बनाए हैं। तो जो हम अपने जीवन में use करते हैं, बोलते हैं, तो हम मान के चलते हैं फ्रेंड्स, आप अगर कोई सेंटेंसेस मिस करते हैं तो इस वीडियो को फिर से एक बार स्टार्ट करके देख लीजिएगा कि आपके हिंदी के सेंटेंसेस अगर आप नहीं लिख पाए हैं तो उसे फिर से लिख लीजिएगा। आप इन सेंटेंसेस को पढ़ लीजिए, लिख लीजिए। आपकी नोटबुक अब एक बेहतर अच्छी सी बनती जा रही है, आपके पास बहुत अच्छे से एक सेंटेंसेस के सीरीज होती जा रही है। आप अपने इन सेंटेंसेस को अपने और अनुसार, अपने लाइफ के अनुसार बनाते जाएं, शेयर करें इस नॉलेज को ताकि आप बेहतर ढंग से और सीख पाएँ। हम दिखाते हैं आपको इस किस तरह से हमने इनके अंग्रेजी में अनुवाद रखा है, तो आप इन्हें देखकर समझ पाएंगे कि किस तरह से ये आसानी से बन जाते हैं। बस एक प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। आप प्लेलिस्ट में हमारे सारे मॉडल जो हमने सेंटेंसेस बनाए हैं, जो हमने बेसिक के सेंटेंसेस बनाए हैं, हमने वर्ब सेंटेंसेस बनाए हैं, वो आप हमारे प्लेलिस्ट के जा करके लेसन्स में देख सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने लोगों को, ताकि वो भी हमारे साथ इंग्लिश के इस वीडियो के लेसन्स के साथ में सीख पाएँ। तो चलिए हम देखते हैं हमारे could के सेंटेंसेस जो हम वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ use कर रहे होंगे, और हमारा could past को दिखाता है, पास्ट में होने वाले किसी एबिलिटी, कैपेबिलिटी, पावर की तरफ इशारा करता है। तो चलिए हम सेंटेंसेस पढ़ते हैं, आप इसे आराम से पढ़ते जाइएगा। We could not visit Bhopal with papa. तो यहाँ पर could not negative है, भैया पापा के साथ नहीं आ पाए। भैया could not come with us, भैया हमारे साथ नहीं आ पाए, नहीं आ सके। He was so fat that he could not sit in the chair, वो इतना मोटा था कि कुर्सी पर नहीं बैठ पाया। If you came we could reach on time, अगर आप आते तो ये पास्ट में ऐसा होता कि अगर आप हमारे साथ आते तो हम लोग टाइम से पहुंच पाते। तो यहाँ पर वो दो इंसिडेंट को हमने इफ़ के साथ जोड़कर दिखाया है कि अगर वो आते तो हमारे साथ में वो जो घटना है पहुँचने की टाइम पर हो पाती। Bittu could do this work alone, Bittu कर सकता था इस काम को अकेले। Could Vijay bring all luggage, Rohit after all could not come alone, their team could not win any match. Could the train not reach Indore on time, could you please give me your bike. तो यहाँ पर जो आखिरी सेंटेंस आप देख रहे हैं, यहाँ पर हमने पोलाइट रिक्वेस्ट की है, बाइक मांग रहे हैं, किसी से हमको काम है तो बाइक मांग रहे हैं। तो could say जो बना हुआ सेंटेंस है ये विनम्र निवेदन है जो मॉडल के साथ में किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स आपने ये 10 सेंटेंसेस के अंग्रेजी में अनुवाद देखे, ट्रांसलेशन देखे, जिस तरह से could say हमने नेगेटिव है, इंटरोगेटिव है, हमारे क्वेश्चन वर्ड है, इस तरह से अफर्मेटिव है, हमने सभी आपको दिखाया है। हमने आपके लिए आगे और सेंटेंसेस रखा है जिससे आप और समझ पाएंगे, कोई कंफ्यूजन या डाउट होता है तो आप देख पाएंगे कि कैसे हम उन्हें क्लियर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप ये 10 हिंदी और अंग्रेजी के सेंटेंसेस को नोट कर लें, फिर से इस वीडियो को चालू करके फिर से स्टार्ट करके देखें, अगर कोई मिस होता है तो आप उसे देख पाएंगे, लिख पाएंगे, बार बार सुनेंगे तो आप उन्हें समझ पाएंगे। आप उन्हें इस तरह के सेंटेंसेस को बार बार बोलने की प्रैक्टिस में लेते जाइए।
हम आपको आगे दिखाते हैं हमारे अगले कुछ सेंटेंसेस जो हमारे could model के साथ में ही होंगे। और हम मॉडल के जो सेंटेंसेस पढ़ रहे हैं वो हेल्पिंग वर्ब होते हैं, कुछ विशेष अवस्था, कुछ विशेष कंडीशन को दिखाते हैं। जैसे आज हमारा मॉडल है वो पास्ट में एबिलिटी, कैपेबिलिटी, क्षमता, पावर को दिखा रहा है। तो आपके स्क्रीन पर इस तरह से 10 सेंटेंसेस जो आ रहे हैं इसे आप नोट कर लीजिए। फ्रेंड्स, ये हमारे उसी तरह के सेंटेंस है जिससे हमें पता चलेगा, जैसे तुम उनसे कब मिल सके, तो यहाँ पर सका, सकी, सकते थे। कब मिल पाए, आप ऐसा भी बोल सकते हैं, तुम उनसे कब मिल पाए, तो यहाँ पर पाए से मतलब है कब मिल सके। तो ये आपके स्क्रीन पर 10 सेंटेंसेस देख रहे हैं जो हमें could के साथ हमें मॉडल का यूज़ करना है। फर्स्ट फॉर्म हमें यूज़ करना है हमेशा, can हमें प्रेजेंट के और could हमें पास्ट में कैपेबिलिटी, एबिलिटी, पावर को दिखाने के लिए मॉडल यूज़ करना होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, आप ये सेंटेंसेस पढ़ लीजिए, अच्छे से नोट कर लीजिए, स्क्रीन को पॉज करके देख लीजिए सारे सेंटेंसेस। तो आप देखेंगे कि किस तरह से हमारे लाइफ के ही आसपास के, हमारे जीवन के ही सेंटेंसेस होते हैं जो हम हमारे जीवन में यूज़ करते हैं, बनाते हैं। हम इसको इन सारे सेंटेंसेस के अंग्रेजी आपको अभी दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए हम आगे बढ़ते हैं। आपने ये सेंटेंसेस नोट कर लिया होगा, अगर नहीं कर पाए हैं इतनी जल्दी में तो आपसे आराम से फिर से एक बार वीडियो को देख करके नोट कर लें। हम आपको इनके अंग्रेजी दिखाते हैं किस तरह से हमने इन्हें could के साथ में, मॉडल के साथ में जो सेंटेंसेस है वो हमने ट्रांसलेशन करा है। जो हमारे प्लेलिस्ट में आप और भी चैप्टर्स और भी वीडियो देख सकते हैं, दूसरों के साथ शेयर कर सकते हैं। तो चलिए आपके स्क्रीन पर ये 10 सेंटेंसेस जो है हमने अनुवाद आपको आगे हैं। इस बार हमने कुछ इंटरोगेटिव सेंटेंसेस के साथ में हमने WH जो क्वेश्चन वर्ड होते हैं वैसे सेंटेंसेस भी आपके साथ में यूज़ किया है। तो चलिए हम पढ़ते हैं। When could you meet him, why could Rohit not finish all his tiffin, या why could Rohit not eat all his tiffin, जो उसने टिफिन लेके गया था स्कूल वो आज क्यों नहीं खा पाया या क्यों नहीं खा सका। How far could Baba go for a morning walk, जो बाबा हैं, दादाजी हैं, वो कितनी दूर सुबह घूमने जा सके। How much charity could committee collect, हमारी कमेटी कितना धन या कितना चंदा इकट्ठा कर पाई। यहाँ पर देखिए हम ऐसा बोल सकते हैं कि हमारी कमेटी कितना चंदा इकट्ठा कर पाई, तो यहाँ पर पाई से मतलब है हमने कोई चीज़ ढूंढा नहीं है, हम कितना कलेक्शन कर पाए हैं, कर सके हैं। Where could Sonu meet Monu, without gate how could all enter, बिना गेट पास के, जो without gate pass how could all enter, gate pass के बिना कैसे सब अंदर आ सकते थे। School could have arrangements for poor students, तो यहाँ देखिए हमने फर्स्ट फॉर्म जो हमारा वर्ब है सातवें सेंटेंस में हमने could के साथ have use किया। जिस तरह से हमने may have, can have के सेंटेंसेस बनाए हैं, तो हमारे could have के सेंटेंसेस भी अगर हमारे पास कुछ है, कोई बीमारी है जो पहले हो सकती थी, इस तरह के सेंटेंस जो could have के use हमने पहले पढ़े हैं। तो आप हमारे वीडियो लिस्ट में देख सकते हैं कि have का use किस तरह से हमने किया। School could have arrangements for poor students, kids could learn English from YouTube. जैसे आप लोग यूट्यूब से कुछ सीखते हैं, सीख रहे हैं, तो उसी तरह से बच्चे भी सीख सकते थे, इस तरह के सेंटेंस है।
You could send at least one message, जिस तरह से हम बोलते हैं कि एक फ़ोन तो कर सकता था, एक मैसेज तो कर सकता था, किसी को भेज तो सकता था। इस तरह का सेंटेंस है कि तुम एक मैसेज या तू एक मैसेज तो कर सकता था। How could he do this to me, वो मेरे साथ वो ऐसा कैसे कर सकते हैं, कैसे। तो देखिए हमारे जीवन के आसपास के सेंटेंस है, how could he do this to me, वो मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकता था। तो देखिए हमारे सेंटेंसेस हमने आपको अभी 20 सेंटेंसेस दिखाए हैं जो हमने could के साथ में ट्रांसलेशन किया है, मॉडल का यूज़ किया है, हमने पास्ट में कैपेबिलिटी, एबिलिटी, पावर को देखा है, हमने विनम्र निवेदन बनने वाला जो पोलाइट रिक्वेस्ट था वो भी देखा है। तो फ्रेंड्स आप इस तरह के सेंटेंसेस बनाइए, हमारे साथ शेयर करिए, वीडियो को एक बार और रिस्टार्ट करके देखिए। आप अपने फ्रेंड के साथ इसी तरह के सेंटेंसेस अपने ग्रुप में बनाइए, आप अपने ग्रुप को बड़ा कीजिए। जो लोग आपके साथ में इस तरह के मिस्टेक या आपके मॉडल या हर प्रकार के सेंटेंस शेयर कर पाएँ तो आप इंग्लिश को और आसानी से सीख पाएंगे। थोड़ा स्लो हम इंग्लिश सीख सकते हैं लेकिन हम सीखेंगे जरूर। आप हमारे साथ रहिए। Keep watching Saral English Guru, a step towards English world. Subscribe our channel, like and comment, press bell icon so that you can get latest video. Share your knowledge with us, make your group larger and better. Bye bye.